गरते गाईब यूबक का शब गन्ने के खेट में टुकडों में मिलने से ग्राम में संसनी फैली उत्तविदेश के जनपत मुरदवाद में उस वक्त हड़कम मच गया जब एक यूबक का शब सड़क किनारे पड़ा मिला बताया जा रहा है कि यूबक नो दिन पहले घट से न लेकर पोस्माटम के लिए भिजवा दिया है और आगे की जांच में जूटी है सड़क किनारे शब मिलने की एक घटना सिवी लाइन धाना चेत के सेरुवा धरमपूर की है आपको बता दें कि नो दिन पहले रंजी सिंग नाम का एक यूबक घर से निकल गया था परिजुन से मिली जानकारी के अनुसार यूवग रंजीत की पंदरा दिन बार शादी होने वाली थी 14-6-2020 को वे घरवालों को बिना बताए घट से निकल गया आपको बताते चले यूवग का घराम के ही अन्ने जाती की एक लड़की के साथ प्रेम प्रेसंग चल रहा था वही रंजी था इस लड़की की चादी फिक्स होई थी जो इसको पसंद नहीं थी उसके बाद से ये सुवए छह बज़े से अपने घर से गया भाए तो इस में पुलिस कर रहे थी बाद में एक इसके घर से डायरी भी प्राइड हुई थी जिसमें इसने अपने बैंकदेल्स के बारे मे पताया था, ये भी लिखा था कि मेरे जाने के बाद आपको क्या क्या करना है, इसमें फिर इसकी जो प्रेमिका थी, उससे पूस्ताच चल रही थी, कल उसने बताया कि ये इसके शादी जो फिक्स हो गए थी, इससे ये शुब्द था, और आत्मात्या की बात कर रहा था, ये दोनों को खुदखुशी करने के बारे में बात करी, इसके बाद एक तमंचा था, उस तमंचे से इसने अपने आपको गोली मारी, उसके बाद लड़की को भी गोली मारनी थी, इसने तमंचा चलानी के प्रयास किया, बट इससे चलनी पाया, और उसके बाद वो वहाँ से चली जाया गया विदिकारवई की गई मौके से एक तमंचा एक खोखा और एक जंदा कार्थूज भी बरामत किया गया है विदिकारवई करी जारी